तो मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH. आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा आप लोग किस तरफ से SBI YONO app से अपना ATM card order कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आपको प्ले स्टोर में जाके अपना SBI जो YONO app है लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है। तो मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। SBI YONO आपको सर्च कर लेना है, प्ले स्टोर में जाना है। जाने के बाद सर्च करने के बाद आपको इधर ओपन की जिधर है उधर ओपन में आपको अपडेट दिखाएगा, तो आप अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ टाइम आपको वेट करना है। इसके बाद लॉगिन पे जाना है। लॉगिन पे जाने के बाद आपका जो एन पिन है वो एंटर करना है। एन पिन एंटर करने के बाद आपको लॉगिन करना है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। दोस्तों मैंने एम पिन देके लॉगिन हो गए हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों आपको इधर 3 डॉट दिखाई देते हैं। इस 3 डॉट में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सर्विस रिक्वेस्ट वाला जो ऑप्शन नीचे में देख रहे हैं आप, वो ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों आपके पास इधर एक ऑप्शन मिल जाते हैं ATM and debit card. तो ये वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों आपको इधर इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल का जो पासवर्ड है वो आपको एंटर करना है। इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड आप भूल चुके हैं तो आपको फॉरगेट जो है, फॉरगेट प्रोफाइल पासवर्ड, तो इधर आपको क्लिक करके अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। तो चलिए मेरा जो पासवर्ड है मेरे को याद है, तो मैं ये दे के मैं लॉगिन कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों जब अपना प्रोफाइल पासवर्ड देके आप सबमिट करेंगे तब आपको इस तरह का एक इंटरफेस में लेके आएगा। अभी देखिए मैं इस ATM card, मेरा एक नया अकाउंट ओपन किया है, तो मैं ATM card order करना चाहता हूँ। तो मेरे को इधर देखिए ये वाला ऑप्शन में क्लिक करना है, रिक्वेस्ट ए न्यू और रिप्लेसमेंट, ये वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। ठीक है, आपका ATM card है बट आप उसको मैनेज करना चाहते हैं, ये वाला ऑप्शन में आपको जाना है। आपका ATM card को ब्लॉक करना चाहते हैं, ये वाला ऑप्शन में जाना है। एक्टिव, आपका कार्ड को एक्टिव करने के लिए ये वाला ऑप्शन में जाना है। तो पहले मैं क्या करूँगा, इधर रिक्वेस्ट न्यू ऑब्लिक रिप्लेसमेंट जो ऑप्शन है इधर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों हमारा जो अकाउंट है वो अकाउंट आ चुका है। इसके बाद देखिए दोस्तों name of card, account holder का जो नेम है वो इधर देना है, ऐसा ज़रूरत नहीं है। आप जो मर्जी से कार्ड का ऊपर में जो नाम लिखा रहेगा, जो कुछ भी नाम पे आप चाहते हैं वही नाम पे आपको मिल जाएगा। तो आप जो नाम है वो दे सकते हैं। बट मेरा जो अकाउंट होल्डर, मेरा जो अकाउंट जिस नाम पे है वही नाम मैं इधर एंटर करूँगा। तो नाम एंटर करने के बाद इधर टाइप चूज करना है। तो चलिए मैं पहले नाम दे देता हूँ। दोस्तों मैंने नाम दे दिया है। इसके बाद देखिए select the type of card, इधर आपको क्लिक करना है। देखिए SBI का जितना भी टाइप का ATM card provide करते हैं, ATM card और debit card provide करते हैं, सारा ऑप्शन इधर आ चुका है। आप जो लेना चाहते हैं इधर चूज कर सकते हैं। देखिए इधर बहुत सारा है। ये देखिए Visa connectless, RuPay global, Visa global, इसके बाद मास्टर का कार्ड है, मास्टर का ग्लोबल कार्ड भी है, जो अवेलेबल है ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये आप ले सकते हैं, ठीक है, मतलब आपका मर्जी से ले सकते हैं। और इसके बाद आप चार्जेस के बारे में बात करेंगे। चार्जेस तो इधर नहीं देते हैं, तो आपको क्या करना है, चार्ज जानने के लिए आपको ब्राउज़र में चले जाना है, आपका फ़ोन का जो ब्राउज़र है ब्राउज़र में चले जाना है और सर्च कर लेना है SBI ATM card charges। आप ये लिख के सर्च करेंगे ना, SBI का जितना भी सारा चार्ज है ये पूरा डिटेल्स आपके सामने आ जाएगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ये देखिए आपका सामने पूरा डिटेल्स आ गया है। आप जो कार्ड अप्लाई कर रहे हैं उनका क्या देना है, आपको एनुअली क्या देना है और फर्स्ट टाइम जब ले रहे हैं वो कितना पेमेंट करना है, वो आपको पूरा डिटेल्स इधर दिखाएगा। ये आप देख सकते हैं बहुत ईजी से और बहुत आराम से, ठीक है दोस्तों। आप घर में बैठ के आप देखिए पहले, उसके बाद आप ATM card order कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को एक प्रोसेस बता दिया हूँ जो किस तरफ से आप अपना चार्ज देखेंगे। तो अभी मैं एक कार्ड चूज कर लेता हूँ, तो आपका जो पसंदीदा कार्ड है वो आप चूज कर सकते हैं इधर से। देखिए दोस्तों, मैंने वीज़ा का ग्लोबल कार्ड यूज़ किया है। इसके बाद देखिए ये जो एड्रेस आप देख रहे हैं ना, दोनों एड्रेस है, एक है परमानेंट एड्रेस, तो मैं परमानेंट एड्रेस पे क्लिक करूँगा। मेरा परमानेंट एड्रेस जो है सेम ही, मेरा सेम ही दिखा रहा है। इसके बाद आपका जो एड्रेस है वो आप एक बार चूज कर लीजिए। इसके बाद ये जो घर है ना, ये जो छोटा करके घर है, इस घर में आपको टिक करना है। टिक करने के बाद आपको नेक्स्ट जो ऑप्शन देख रहे हैं आप, ये नेक्स्ट वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, OTP automatic YONO apps detect करता है और नहीं डिटेक्ट करता है तो आप मैनुअली आप OTP देख के आप दे सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा जो OTP है वो आ चुका है 742463, 742463। तो मैंने OTP दे दिया है। आपका नंबर पे OTP नहीं गया है तो आप रिसेंड करिए। रिसेंड करने के बाद भी OTP नहीं गया रहा है तो आप एक बार फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करिए, तब आप कोशिश करिए, ठीक है। और SMS pack आपका फ़ोन में नहीं है, आप जानते हैं ऑपरेटर मतलब बहुत सारा ऑपरेटर है, इस आपका पैकेज नहीं रहेगा तो SMS नहीं सेंड कर, मतलब इनकमिंग जो SMS होता है वो नहीं सेंड करते हैं। तो आप SMS मतलब आपका मोबाइल पे पैकेज है, सिम पे पैकेज है कि नहीं, वो एक बार चेक कर लीजिए। तो अभी मैं तो OTP दे दिया हूँ, अभी इसको सबमिट करूँगा तो सबमिट पे क्लिक करता हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा जो रिक्वेस्ट है ये सक्सेसफुली मतलब रिक्वेस्ट लेके गए हैं। तो अभी जो ये क्या करेगा, 10 से 15 दिन के अंदर हमारा जो नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस है वो पोस्ट ऑफिस में हमारा ATM card को डिलीवर कर दिया जाएगा। उसके बाद इसको ATM में जाके active कराना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, इस तरफ से अपना SBI YONO app से बहुत इजी प्रोसेस में अपना ATM card order कर सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। और हमारा चैनल बहुत छोटा है, आप लोगों को रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए। नमस्ते।